Hello guys, welcome to University Update. यहाँ मिलेगी आपको DU के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके। गाइस, delhi university में CSAS PG, DU Btech, BBA LLB और BA LLB Hons 2024 का रिजल्ट राउंड 2 का आउट हो चुका है एंड उसको कैसे चेक करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सारे रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं, इसी एक मैंने सिंगल वीडियो में बना के बता दे रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए और कैसे चेक करना है वो आपको बता देता हूँ। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज आप इतने प्रॉब्लम में हो ना, सोचो उन बच्चों के जिनके पास मेरी वीडियो नहीं जा पाती और वो किसी एक्स वाई जेड यूट्यूबर की वीडियो देख लेते हैं, फिर गाइस वो मिसगाइड हो जाते हैं और फिर DU में एडमिशन नहीं ले पाते। तो गाइस उन बच्चों के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ताकि मेरी आवाज़ हर घर तक पहुंच सके, हर बच्चे को पता चले कि आज भी यूट्यूबर है जो बच्चों की जेन्युइनली और फ्री में हेल्प करता है। तो सबसे पहले DU की वेबसाइट पे चलना पड़ेगा आपको। यहाँ ये DU की वेबसाइट है, देख सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आप आओगे, इसमें आपको क्या करना है, नीचे आप अगर पोस्ट ग्रेजुएशन के हो, पीजी के स्टूडेंट हो तो पीजी की रजिस्ट्रेशन लिंक पे क्लिक कर देना। अगर BA LLB का रिजल्ट चेक करना है आपको तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, Btech का है तो यहाँ पे क्लिक कर देना, ठीक है। ये, ये जो लिंक बनी हुई है ऐसी वाली लिंक पे क्लिक कर देना, रजिस्ट्रेशन लिंक पे। जैसे ही आप करोगे क्लिक तो सबसे पहले पीजी की बात कर लेते हैं। तो राउंड 2 का जो पीजी का स्केजुअल है देख सकते हो, दो बजे से दो तारीख से आपका नौ जुलाई तक चलेगा। उसके बाद एक मिड एंट्री भी आएगा। मिड एंट्री में वो बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं जो अभी तक जिन्होंने CSAS PG portal में अप्लाई नहीं किया था, और ये हज़ार रुपये का फॉर्म होगा, याद रखना, ठीक है। और इसमें आप देख सकते हो आपका जो आज डिक्लेरेशन एक्सेप्ट सीट आ जाएगा, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो इसको चेक कैसे करना है, आप जैसे ही पोर्टल पे जाओगे यहाँ पे आपके click here to seat view allocation आएगा। तो ये जैसे ही आप आ जाएगा आपका क्या नाम है रिज़ल्ट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जाके कि आपका रिज़ल्ट आ, आ गया है। अगर आपके सामने सीट आ गई होगी तो आपको वो सीट दिखा देगा, नहीं तो नो एलोकेशन सीट आ जाएगा, ठीक है। अगर आपकी रिज़ल्ट आ चुका है तो फाइनली। और अगर आपका रिज़ल्ट आपको सीट एक्सेप्ट करनी आ गई होगी तो आप सीट एक्सेप्ट कर लेना। तो ये तो गाइस हो गया पीजी के बच्चों का। अब, अब बात करते हैं Btech के बच्चों का। Btech का भी बच्चों का 2 जुलाई से लेकर 9 जुलाई तक आपका पूरा सेकेंड राउंड का प्रोसीजर चलेगा। एंड इसको कैसे चेक करना है, आप जैसे ही पोर्टल पे जाओगे तो यहाँ देख सकते हो कि इधर आओगे जैसे ही आप, ये click here to view allocation allocated seat आप देख सकते हो। ये जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने अगर सीट मिली होगी तो आपको दिखा देगा वो सीट, नहीं तो आपको अगर नहीं मिली होगी तो नहीं दिखाएगा सीट, नो एलोकेटेड सीट दिखा देगा। तो ऐसे गाइस आप Btech के बच्चे चेक कर सकते हो। और फाइनली लास्ट में BBA LLB का जिनमें बता देता हूँ, इसमें आपका भी दो जुलाई से लेकर सात जुलाई तक है, लेकिन आपका नौ जुलाई तक नहीं है, इनका सात जुलाई तक है जो टोटल सीन है, ठीक है, उसमें आपका पेमेंट लास्ट तक है। अगर आपको सीट मिली होगी तो पोर्टल पे जैसे ही आप जाओगे, ये आपका ऐसे पोर्टल होगा, आपको यहाँ click here to view allocated seat होगा ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका ऑप्शन आ चुका है कि नहीं। आपका अगर सीट मिली होगी तो एलोकेटेड सीट होगा, नहीं तो आप सेलेक्टेड नहीं हुए होगे अगर सीट नहीं मिली है तो नो एलोकेशन सीट लिखा है। और अगर सीट मिली होगी तो एक्सेप्ट सीट का ऑप्शन आएगा जिसमें आप एक्सेप्ट कर लेना अपनी सीट। तो यही कुछ था गाइस इस वीडियो में। इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछेगा। और एक मेरा Telegram group है उसको भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि वहाँ आपको सारी अपडेट्स मिल सके गाइस।
ये गाइस हमारा Telegram group है, इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आपको कोई भी क्वेरी आ रही है DU के किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, आप इसको ज्वाइन करिए। एंड अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद Telegram ग्रुप लोड नहीं होता तो क्योंकि इंडिया में टेलीग्राम ब्लॉक है, आप क्लिक करेंगे लिंक पे तो शायद लोड ना हो, तो एक काम करिएगा, टेलीग्राम इंस्टॉल करिए एंड उसके सर्च बार में लिखिए हमारे ग्रुप का नाम Delhi university R E G N S O L. जो भी हमारी ग्रुप की पिक्चर लगी है आप टॉप पे देखेंगे, क्योंकि हमारा ग्रुप टॉप, टॉप में आ रहा है इस टाइम delhiuniversity के, तो आप ज्वाइन करके क्वेरी पूछ सकते हैं अपनी वहाँ पे। अदर कोई क्वेरी होगी तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। एंड अगर यहाँ तक आपको वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो गाइस एक लाइक तो बनता है। एंड आपसे कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए या आपकी कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.